नमस्कार इसरों के इस महा अभियान से जुड़ने के लिए आप साधा राम अंत्रित हैं मैं पद्मदेव मिस्रा अपने को होस्ट स्रीमती आरुसी सेट के साथ आप सभी को और देश बिदेश से जुड़े सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन और स्वागत करता हूं 23 अगस 2023 आज की साम इसरों के वैज्ञानिकों और सभी अंत्रिक्ष वैज्ञानिकों के साथ लैंडर माडियूल को चंद्रवा के सता पर उतरने के अयतिहासिक पलों को देखने के लिए तैयार और उत्सुक हैं जी हाँ इसरों के गौरों पूर इतिहास में एक और अध्या जुड़ने जा रहा है और आज हम सब लोग इसके साक्षी वनेंगे आप ए सारे विज्वल्स अपने स्क्रीन पर इसरों के मिसन आपरेशन कॉम्पलेक्स यानि मौक से देख रहे हैं जो की बैंगलूरू में इस्तित टेलिमेटरी ट्रैकिंग एंड कमान नेटवर्क इस ट्रैक से प्रसारित किया जा रहा है ये विज्वल्स आपको पावर डिसेंट के काउंड़ाउन और उस पत को प्रदर्सित कर रहा है जिस पे चलकर लैंडर आज चंद्रमा के साउथ पोल पे सेफ और सॉफ्ट लैंडिंग करेगा आपको ध्यान दिला दूँ इस समय हम लोग पावर डिसेंट सुरू होने से लगभग बाईस मिनट दूर है जो दर्सक थोड़ी देर से जुड़े हैं उनकी जानकारी के लिए बता दें आप लोग इस एतिहासिक पल को इसरो के आप फिसिल वेबसाइट फेस्बुक ट्विटर और यूटूब पे भी देख सकते हैं ह का tarशव इस्रो ओन सेखेस्टे से सफचितफ बेजिद देख ए inc. ट्रेजस्टाव घंस यसिष्ट है झार्या, इस्रोस फोड कर तूं प्र टीने थाम दिवेश्ड को ऑर इंद्यस प्रतिजस चंदरियां tulee अगुछूि सेट, टूछू शपैक्षा है बूछूज उनी आतичноद वे अधूनिक्स चाहि अ इस्ट्रोश त्रियम्थूम्लेस मेंटिकर भॉट्री ड्माझडिकर उ स्ट्ट्राच्ट इट न दो सब्सक्ट्रा है अरुछू। and my colleague Dr. Padamdeo Mishra are your hosts for the evening and shall accompany you on the journey of the landing event from Power Descent Start to Touchdown. Today we shall be witnessing the final phase of the critical and most technologically challenging mission operations of Chandrayaan 3 wherein the lander module will be making a safe and soft landing on the surface of the Moon. These display screens show the countdown to the Power Descent Start as well as the path that will be followed by the lander module. We are 18 minutes away from the commencement of Power Descent. India is at the brink of creating history as we all await with bated breath to witness the landing on Moon's South Polar region. . कि इसको का पहला मून मिसन प्रियान वन अक्टूबर दो हजार आठ में पी एसल्ब अगर मैं सही मायने में कहूं तो अंतरिक्ष का कोई भी मिशन हो और चाहें किसी भी देश के द्वारा संचालित किया जा रहा हो इस रोग मिसन के निश्चित्ता और अनिश्चित्ता के बीच बहुत ही महीन अंतर होता है जिससे की एक मिसन सफल या असफल होता है लेकिन ना हम ठके ना हम हारे हमने पिछली कमियों को सुधारते हुए आज पूरी तरह से आस्वस्त किया है कि लैंडर माडियूल निश्चित्त तोर पे चंद्रमा के सता पर सेफ और साफ्ट लैंडिंग करेगा सभी दर्शकों के जानकारी के लिए अब हम इसरों के अब तक के सभी लूनर मिसन्स को संचिप्त विवरण प्रस्तुत करेंगे जी हाँ इसरों का पहला मून मिसन्स चंद्रयान वन अक्टूबर 2008 में PSLV राकेट के द्वारा सफलता प्रुवक प्रक्षेपित किया गया था चंद्रयान वन ने चंद्रमा के सता पर पानी की खोज करके पहले ही तियास रच चुका है यही कारण है कि आजकल विस्व के तमाम अंतरिक्ष बैग्यानिक और स्पेस एजन्सिया चंद्रमा को और करीब से जानने के लिए उत्सुक दिख रही है अगर हम बात करें चंद्रयान दो की जो इसरो का दूसरा मिशन है जुलाई 2019 में इसरो के सबसे ताकतवर राकेट LVM-3 द्वारा सफलता प्रुवक प्रक्षेपित किया गया था और आज भी लगभग चार साल बाद यह चंद्रमा के सो किलो मिटर के सर्कुलर आर्बिट में घूमते हुए बहुत ही उत्तम क्वालिटी का डेटा प्रदान कर रहा है मिशन के प्रारम में इसकी आयू एक साल निर्धारित की गई थी परन्तु LVM-3 दुरा बहुत ही सटीक इंजेक्षन और मिशन मैनेजमेंट के वज़ा से चंद्रयान दो काफी लंबे समय तक कारेरत रहेगा अब तक चंद्रयान दो चंद्रमा के लगभक सभी भागों का चित्र ले चुका है इसका एक बहुत ही महत्वूड पेलोड OHRC यानि की आर्विटर हाई रेजूलूशन कैमरा विश्व का सबसे वेतरीन कैमरा है जो की चंद्रमा के सता का लागातार पिक्चर भेज रहा है अब मैं ROCG से निवेदन करूँगा कि वह आप लोगों को इसरो के बर्तमान मिशन चंद्रयान 3 के बारे में बताएं अब ही आपने मिश्रा जी के द्वारा सुना इसरो के अब तक के लुनार मिशन का विवरन अब चलते हैं तोर्स चंद्रयान 3, the follow-up mission of Chandrayaan 2 which has been designed to accomplish our mission goals The primary objective of Chandrayaan 3 mission is the demonstration of safe and soft landing on the lunar surface This demonstration is a critical aspect for ISRO's future interplanetary missions In addition to this, the mission objectives also include demonstration of roving capability and conduction of in-situ scientific experiments on Moon's surface Carried on the shoulders of India's heaviest rocket LVM-3 on the 14th of July Chandrayaan 3 was placed in the precise elliptic parking orbit of size 170 by 36,500 km ISRO, in its mission plan of following the incremental trajectory approach carried a total of 5 earth-bound maneuvers The 5th apogee racing maneuver, which took place on the 25th of July placed the spacecraft in an orbit of 250 by 1,27,000 km At the early hours of 1st August, the Translunar injection was carried out after which the composite module began the final leg of its long journey of nearly 3,84,000 km for its rendezvous with the Moon The TLI was a key step in the mission, enabling the spacecraft to escape Earth's gravitational pull and travel to the Moon An orbit of 288 by 369,328 km was achieved at the end of the Translunar injection Yes, yes, Translunar injection is an interplanetary mission for any interplanetary mission The TLI was established at the end of the Moon and the 18,000 km of Apollo moon We have a mission to establish the Elliptical orbit in the U.S. T-Li The TLI TLI The TLI We must keep this जटिल आपरेशन होता है। इसमें हमें यह ध्यान देना अवस्यक होता है कि उपग्रह के बेगमान को एक निश्चित बिंदु से घटाया जा सके। अन्य था उपग्रह चंद्रमा के प्रभाव छेत्र से बाहर निकल जाएगा। का लगभग 755 किलोग्राम इधन का उपयोग हुआ और चंद्रयान 3 के बेगमान को लगभग 850 मीटर प्रतिसेकंड कम कर दिया गया। लगभग 150 किलो मीटर के सरकुलर आर्बिट में स्थापित करने के बाद 17 अगस 2023 को प्रपल्सन माडिट से अलग कर दिया गया। पुनह लैंडर मॉडल के आर्बिट को दो डूइबुस्ट मैनिवर्स के द्वारा 150 किलो मीटर के सरकुलर आर्बिट से घटा कर 25 गुडे 130 किलो मीटर के इलिप्टिकल आर्बिट में स्थापित कर दिया गया। इस दोरान यह भी सिनुष्चित कर दिया गया कि 800 न्यूटन के चारो थ्रटवल थ्रस्टर्स पावर डिसेंट के समय किसी भी चुनुपती का सामना कर सके। लैंडर माडूल इस आर्बिट में चार दिन तक चंद्रमा की परिक्रमा करता रहा ताकि इसके सभी सबसिस्टम को पावर डिसेंट से पहले कार्यात्म कुरूप से वेरिफाई और वैलिडेट किया जा सके। इस दोरान चंद्रयान 2 और लैंडर माडूल की आपस में बाचीत भी हो चुकी है। पावर डिसेंट की सुरुवाज से ही लैंडर के आरवितल प्लेन में बना रहा है। अबस्सक्र में तो चुकी एलिए र्रीव स्वीटिस्टम की अर्विटल् प्लेन है। तो प्लेन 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 की पावर डिक्रमा की खेर लिए। We are also happy to announce that live images from the Chandrayaan-3 lander imager camera is being received continuously. The demonstration of dawn's surface is no ordinary feat due to the innumerable challenges and complexities involved. The lander velocity has to be killed from nearly 6048 km per hour without any aid from the thin and tenuous moon's atmosphere. The lunar dust at the time of landing and the craters and boulders scattered over the moon's surface make it further complicated to achieve this. The new and improved Chandrayaan-3 design has been built after envisaging all the scenarios which the lander module can encounter. With several software improvements provisioned for full-level redundancies, a plethora of special tests, namely the integrated hot test, integrated cold test and lander leg drop tests were carried out for the lander module. The success of these tests has provided great confidence in the performance of all the onboard sensors, propulsion system and associated guidance, control and navigation algorithms. The key findings during the tests have enabled to improve the overall system performance. The largely unexplored south pole of the moon has been chosen as the intended landing site since there is a possibility of finding ice and other minerals which would be vital resources for future explorers. Apart from continuing investigations pioneered by Chandrayaan-1 and Chandrayaan-2, the Chandrayaan-3 mission will also provide invaluable data to the science community around the world. Let us give our viewers a glimpse on the configuration of Chandrayaan-3 mission. Chandrayaan-3 mission plan is bırak-bought mand Gray-bought Chandrayaan-2 of Chandrayaan-2. That is the question of Chandrayaan-3 mission plan, the Chandrayaan-3 mission plan is jeweils made by Chandrayaan-2. Chandrayaan-3 is given by Chandrayaan-3-3 rocket-1 or at Chandrayaan-3-3 rocket. Chandrayaan-3 mission plan means to establish the same way at Chandrayaan-3 in Chandrayaan-3. We are now we can say that the planet is the same way at Chandrayaan-3ダ. However, we can say this plan is the same as the solution as the problem of Chandrayaan-3. को इस तरह से मजबूत किया गया है कि लाइंडर पावर डिसेंट के समय किसी भी आपदा से बाहर आकर के मिसन के मुख्य उद्देश्य को पूरा कर सके। इस क्रम में लाइंडर के मुख्य सेंसर्स कारा, लासा, लेच बीसी, लडीवी और लेच डैक का कारयात्मक परिक्षड भी किया जा चुका है। यानि लेजर इनर्सियल रिफरेंसिंग और एक्सिलोरोमीटर पैकेज इस कारे को पावर डिसेंट के दारान बखूवी निभाएगा। ट्रजिक्ट्री जनरेशन जो कि चंद्रयान थ्री मिसन के लिए बहुत ही अहम है क्योंकि हर आर्बित मैनिवर के बाद यह सुनिश्चित किया जाता है कि लैंडर की मिसन आपजेक्टिव को ना बदले। इस क्रम में मैं यह भी आपको बता दूँ कि आर्बिट डिटर्मिनेशन जो कि उपग्रह के पोजीशन और विलोस्टी को बहुत ही एकुरूइटली बताता है एक बहुत ही कठिन और जटिल कमपुटेशन और एस्टिमेशन होता है। जो कि पावर डिसेंट के दौरान साफ्ट लेंडिंग कराने में काफी सहायक सिद्ध होगा। यूर यू बढ़र हाश्ट एक जो अन धिर लेग अन फिल्म hazardous फू फॉप टॉ लो ब the system for all these movements, will also actively measure the surface elemental abundances at the landing location and surrounding area. The lander carries a seismometer ILSA that can sense impact events and lunar quakes. The thermal probe chassis will measure the temperature profile and thermal conductivity of the Moon's Regolith. The Rambha पैलोरिड वे लुनर इont कर्वाूर यान शिलमारा अलिमारा अलीफरिप्र ड् औरोतले दोघस्ट नश्यूंदाइ अब हम पावर डिसेंट के बहुत ही करीब आचुके हैं हम आपको बताते चलिंग की पावर डिसेंट को कुल चार चरणों में बाटा गया है सबसे पहले आता है रफ ब्रेकिंग फेस जिसमें लैंडर की उचाई को चंद्रमा की सतह से 30 किलो मीटर से घटा कर साथ दस मलो चार किलो मीटर कर दिया जाएगा इस पूरी प्रक्रिया को पूरा करने में लगभग साढ़े ग्यारा मिनट लगेगा और इसका सामाना अंतर बेग 1680 मीटर प्रतिसेंट से घटा कर 358 मीटर प्रतिसेंट हो जाएगा we have continuous flow of lander telemetry data from ISRO's Deep Space Network IDSN 32 located in Belalu, Bangaluru the data is being acquired real-time by station and is flown to the mission operation complex through our communication links in addition to it we also have support from ISA and JPL DSN stations इस प्रेपराइ बिने टेजुन एल्वाराइ प्रेवाए, हैं लोगाओ कर दोलनी इस्टाइश शुवर्ण प्रेवार को। डिपाओ सब्सक्राइ का अप्रेवाओ खाज्ड हो फिर इस प्रेस्षों अप्लिकिस उप प्रेविस पारामेटर फ्रेविस प्रेविक देवाओ जी हाँ, attitude hold phase जो की power descent का दूसरा चरण है, एक बहुत ही महत्वपूड phase है इस 10 सेकेंड के small duration के दोरान, lander के दो महत्वपूड sensor, कारा और लासा, lander की उचाई की गढ़ना करेंगे इस phase के पूरा होते ही, lander चंद्रमा के सतह से कुल 6.8 km की उचाई पर होगा During the rough braking phase, the lander velocity shall be brought down from 1680 meters per second to 358 meters per second. The altitude will be brought down from 30 kilometers to 7.4 kilometers at the end of rough braking. Currently, we can see the scientists are analyzing the lander data. जी हाँ, हमें देख सकते हैं कि mission operation complex roof में बैठे सभी वैग्यानिक ये जो ही data देख रहे हैं, वो deep space network ideation 32 के द्वारा provide किया जा रहा है. और अगर हम अब बात करें, power descent के तीसरे चरण का जो की fine braking phase होगा, जिसमें landing side से just 800 meter की उचाई पर vertically होगा, इस चरण को पूरा होने में लगभग 3 minute लगेंगे और इस चरण के पूरा होते ही, lander की velocity लगभग लगभग सुनने हो जाएगे. अगर हम अब बात करें, power descent के चौथे और अंतीम चरण का, जो की local navigation phase या terminal descent fence भी कहा जाता है, इस दौरान lander के दो engine बंद कर दिये जाएंगे, और lander के sensor द्वारा इसके height और velocity की गड़ना, inertial navigation को भेज़ दिया जाएगा. इस दौरान lander 150 meter की उचाई को प्राप्ट करने के बाद, pull 131 second लगाएगा, इस पड़ाव पे आने के बाद, पुनह लाइंडर 22 second के लिए hovering करेगा. आप इस समय अपने स्क्रीन पे mission operation complex में बैठे, सभी माननेगड़ों को देख सकते हैं, जो की बहुत ही उच सुक्ता के साथ, telemetry data को देख रहे हैं. अभी हम लोग power descent सुरू होने से, just कुछ ही पल दूर है. power descent सुरू होने में लगवग लगवग 30 second ही बचा है, और हमको यह सारे data mission operation complex room में, IDSN 32 के दौरा, जो की लागातार lander के connection में बना हुआ है, प्रदान कर रहा है. Dear viewers, the pivotal power descent has begun and the lander module is propelling towards the moon's surface along the intended trajectory. जी हाँ, अब हम अब देख सकते हैं, रह ब्रेकिंग फेज की सुरूआच हो चुकी है. अबेख सकते हुप प्रेकिंग सकतिके सकते हुआ है। बाटिवालेग्ट र्चैन रह अब नियादर नियूटस के लिवालेग्ट फार इंड नियूद इन गयंट केंग्ट वाग्यू जी हाँ अब अपनी स्क्रीवनेग्टेश। देख सकते हैं कि lander अब तक कुल 191 km होरिजन्टल दिसा में चल चुका है और अभी तक इसकी विलोस्टी लगभग 31 km बनी हुई है. अभी तक कुल 192 km बनी हुई है. जी हाँ, खुल 745 km के इस रफ ब्रेकिंग फेज में आप देख सकते हैं कि हम लोग लगभग लगभग अपनी यात्रा 20% कम्प्लीट कर चुके हैं. पावर डिसेंट की यह सुरुवात हम कह सकते हैं कि बहुत ही सटीक और सधी हुई है. जिसमें लेंडर अपने बेगमान को अनुमानी तरिक से से घटा रहा है. रहाल We बक्त-ठा रहा है से सГला कर देख सकते हैं कि अरूओ कर भोगभग म Même यह स encima ट की यह सो कि प्लीट करेंट कुलो χो बेशाना अपने खे Cी यह स्ट पीलाओ के प्लीट कर आपको कि प्लीट नेर संदीट कि का नूड अपने लबालने प्ली यह स्न ए उन्य कों टॉल हम इस ground trace को देखते हुए कह सकते हैं कि rough breaking phase की शुरुआत बहुत ही अच्छे तरीके से हुई है आप ये देख सकती हैं कि जो भी projected ground trace है उसी पे अपना lander module आगे चलते हुए बढ़ रहा है अभी तक ये देखा जा सकता है कि lander module लगभग 370 km 36 दिसा में चल चुका है The mission operations team is analyzing the data We can all see the seriousness and the concentration with which each and every parameter of the lander module is being analyzed The performance see the performance so far seems to be nominal जी आरुसी चुकि ALS activate किया जा चुका है इसलिए ground से कोई commanding नहीं की जा रही है इस दौरान आपके screen पे सारे data इसरो के deep space network से real time में आ रहा है इस mission में second or third order guidance polynomial का प्रियोग हुआ है जो की inertial thrust और angle के हमेशा सुनिश्चित करेगा During the entire descent there is no ground intervention as the ALS has taken charge The preparation for today's event had started nearly 48 hours before wherein various preselections and uplinking of parameters were done We can see that the vertical velocity of the lander module has been brought down It is continuously coming down And the ALS had already been initiated one hour before the scheduled time of the power descent start Following this the throttleable engine electronics module the TEC-M was switched on and lander was oriented to the favorable attitude जी हाँ आप अपने screen पे देख सकते हैं कि lander module जिसकी शुरुआत में velocity 1680 मीटर पर सकेंड थी लगभग लगभग 1150 मीटर पर सकेंड हो चुकी है जो की एक बहुत ही majestic सुरुआत कही जा सकती है इस rough breaking phase के लिए यहाँ पे मैं आपको ये भी बताते चलूँ कि आप अपने screen पे देख सकते हैं कि the lander module का altitude धीरे धीरे अब कम होता हुआ दिख रहा है और जो की expected भी है अभी हम बात करें current altitude की तो जो की 28.6 km के आसपास है आप screen पर ये भी देख सकते हैं चंडरयन 3 lander imager display the lander imager is continuously giving is continuously taking photographs of the moon's surface and that is also being streamed here currently the horizontal velocity has been brought down and the distance traveled is 574 km the current altitude is 27 km as can be seen on the screen करीब करीब अपने आधे सफर को पूरा करते हुए इस रफ ब्रेकिंग फेज में लैंडर बहुत ही आगे के तरफ बढ़ते हुए अपने उचाई को घटा रहा है अगर अब बात करें तो lander की उचाई चंडरमा के सतह से लगबख 27 km से नीचे हो चुकी है करीब करीब 26.7 km के आसपास है the next phase after the rough braking phase is the attitude hold phase which will be for a duration of nearly 10 seconds the lander will be oriented such that both the altimeters will be looking exactly towards the moon surface at the end of this attitude hold phase height measurement update to navigation system will be given from the laser and carband altimeters करेंटली वी आर इंदे मिडल अव रफ बेकिंग फेज जी हां अगर हम ध्यान से देखे तो लगभक्स आठ से आठ मिनिट की यात्रा के बाद लाइंडर अपनी होरिजेंटल विलोसिटी को लगातार कम करते हुए अपने उचाई अभिक्य उचाई के समझे 24 किलोमेटर की उ अब तक के आकड़ी को देखते हुए हम कह सकते हैं कि लाइंडिंग पूरी तरह से नामिनल है यहां पर हम देख सकते हैं कि होरिजेंटल विलोसिटी लागातार कम होती हुए दिख रही है काई जये काईब युits लिद्वा पाला की कूरी हैरें कि उपमनेटर थी अचाई अरश्वीट कि आपक प्रुट्टी किलोमिटर ्ूरी मिट्यों को देख पूरी मिटट्न टाय हुए इससंग धूरी मिट दूएपरने वाने ब्रही है कारशन के लिए आप सकते हैं कि लैंडर की होरीजेंटल विलोश्टी लगवर्बस साथ सो बइस मीटर प्रतिसेकेंट हो गई है लगवग लगवग है में का सकते हैं कि 900 मीटर पर सेकेंड विलोसिटी को कम किया जा चुका है. At the same time, we can see the altitude of the lander is just 17.8 km from the moon surface, which is going to be around 7.4 at the end of the rough breaking phase. is phase के बात हम जाएंगे towards the attitude hold phase where we will be expecting sensor update from the laser and car band altimeters. We can see the visualization of the lander module moving towards the moon's surface. The current altitude is nearly 15.2 km and the distance travel is 754 km. We can also see the image that the lander imager camera has been providing. अपने कारे को पूरी तरह से अंजाम दे रहे हैं और lander के horizontal velocity को लागातार कम कर रहे हैं. अब तक lander लगभग लगभग अपने 75 से 80 परसेंट की यात्रा को पूरा कर चुका है. After the rough braking and the attitude hold phase, we shall be having the fine braking phase, which will continue for nearly three minutes. The whole phase is being driven by the autonomous landing sequencer and there is no intervention from ground. जी हाँ अरुसी, अभी आप अपने स्क्रीन पर देख सकती हैं कि जो current altitude है चंद्रमा के सतह से लगभग लगभग 10 km के आसपास है. जी हाँ, हम अपने जी हाँ, हमारे प्रधान मंत्री जी, स्री नरिंद्रमोजी जी, हम सभी का उत्साह वर्धन करने के लिए दक्षडी अफ्रीका के जोहानस बर्ग से जुड़ गए हैं. चाहन कि इस बड़ जोग्राता है कर दो हाँ, कि इस धूशने करहें खेले हैं कि प्रिए टेर्रव चाहना कि अच्छा च्छै बनाट प्रधिक zij बेंस्ति हैं. मैं तर बनाट क्रेंगी श्री नरिंद्रमोजी जी, हम जोस्टन साथ आहरे हैं, कि आए और stata जी हाँ आपे देख सकते हैं आइटीट्यूड होल फेस भी बहुत ही आसानी से लैंडर फेस ने पार कर लिया है और अब फाइन ब्रेकिंग की सुरुवात हो चुकी है अभी हम यह देख सकते हैं कि लैंडर की उचाई लगभग 5.6 किलो मिटर है जो कि इस फेस के उपरांत लगभग लगभग 800 मिटर हो जाएगे on the subject we can hear from the mission operations team that the sensors are performing nominally and we are currently in the midst of the fine breaking phase which is going to continue for three minutes and the altitude is going to be reduced to nearly 800 800 meters at the end of this phase जी हां, जैसा कि आरुसी जी ने बताया कि लगभग तीन मिनट के उपरां लैंडर की हाइट लगभग 800 मेटर वरतिकली होगी और यहां पे लैंडर की होरिजंटल विलोसिटी, वरतिकल विलोसिटी, इवन डाउन रेंज भी लगभग लगभग सुन्ने होगा जी हां, आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं कि लैंदर की अब चंद्रमा के सता से लगवग तीन किलो मीटर से कम हो चुकी है. We are very close to the moon's surface, nearly 2.6 km as we can see. जी अहाँ, अभी आप देख सकते हैं कि लेंडर की उचाए लगवग लगवग एक किलो मीटर के आस पास है. We are nearing the final phase of the power descent, which is going to be the vertical descent phase or the local navigation phase. जी हाँ, अब हम fine breaking waste के एकदम खरीब आ चुके हाँ, आप तालियों के गड़गड़ाहट से सुन सकते हैं कि हम लोगों ने तीसरे चरण को भी बहुत ही सफलता पुर्वग हासिल कर लिया है. और अभी हम vertical descent phase में आ चुके हैं, जिसकी सुरुवात भी बहुत ही अच्छे डंग से हो चुकी है. अच्छे को मुत olur कर दो मदति आव कई लोगN्ण चुके, अच्छे अच्छे लोग्टर पास्रеци चुके हैं, जिसकी सlà Sounds, जी आप अपने स्क्रीन पे देख सकते हैं कि लाइंडर क्या हाइट लागातार कम होता जा रहा है इस समय हम लैंडिंग साइड के जस्ट उपर है और इस समय इसकी उचाई लगभग लगभग 600 मीटर के आसपास है इस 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 स्थेस के दोरान लगभग 150 मीटर के उचाई पे पहुचने के बाद लैंडर अगेन लगभग 20 से 22 से के लिए होवरिंग करेगा we are above the landing site the horizontal as well as the vertical velocity is now being constantly reduced and the lander module has begun its descent towards the landing site जी हाँ अपने स्क्रीन पे देख सकते हैं यह जो पत्निर धारित किया गया है lander पूरी तरह से उसी को ही फालो कर रहा है इस समय हम लगभग 200 मीटर की हाइट से भी कम आ चुके है अब हमें देख सकते हैं कि हम लगभग लगभग 150 मीटर की उचाई पे हैं चंद्रमा के सताप से we are approaching the vertical descent phase 2 which will have the lander module hovering at nearly 150 meters above the lunar surface जी हाँ आप इस तालियों के गड़गड़ा हट को सुन सकते हैं जो कि second हायरिक phase के complete होने के बाद इन सारे बैग्यानिकों के द्वारा की जा रही है जी हाँ अगर थिर से ध्यान से देखें तो altitude पुना कम होता जा रहा है अभी हम लोग लगभग लगभग 135 मीटर की उचाई पे हैं अभी हाँ पे देख सकते हैं कि लाइंडर की उचाई लगभग 75 मीटर के आसपास बची हुई है कुर्रंटल अनल याजिन आव बिग लाइंडर की वेग बान को कम किया जा रहा है और हम अब लगभग पचास मीटर से भी कम आचुके हैं। स्क्रीन पे देख सकते हैं कि हम पाव लाइंडर माडूल पूरी तरह से सेफली और साफली चंद्रमा के सता पे लाइंड हो चुका है। यह हम लोगों के लिए बहुत ही गर्व की वात है। हिंदी में एक कहावत है कि चंदा मामा दूर के लेकिन अब हमें कह सकते हैं कि चंदा मामा अपने घर के। बहुत ही ओन्दा बहुत ही ओन्दा अवगों के लिए गावगों के लिए प्रदान अधिर जी नमस्कार् मेरे प्यारे परिवार जनो जब हम अपनी आँखों के सामें ऐसा इतिहास बनते हुए देखते हैं तो जीवन धन्य हो जाता है ऐसी एतिहासी घटनाएं राष्ट जीवन की चिरन जीव चेतना बन जाती है ये पल आव विश्मनिय है ये च्छा अभुपुर्व है ये च्छा विक्सीद भारत के संखनाद का है ये च्छा नए भारत के जैगोश का है ये च्छा मुस्किलों के महा सागर को पार करने का है ये च्छा जीत के चंदरपथ पर चलने का है ये च्छा एक सो चालीस करोड धरकनों के सामर्थ का है ये च्छा भारत में नई उर्जा नया विश्वास नई चेतना का है ये च्छा भारत के उदैमान भाग्य के अहवान का है अमर्थ काल की प्रथम प्रभा में सभल ता कि ये अमर्थ भर्सा हुई है हमने धर्ती पर संकल पर लिया और चांद पर उसे साकार किया और हमारे वेज्ञानिक साथियों ने भी कहा इंडिया इज नाव अन दे मून आज हम अंतरिक्ष में मैं भारत की नई उडान के साक्षी बने है साथियों मैं समय ब्रिच समीट में हिस्सा लेने के लिए दक्षिन आफ्रीका मैं हूँ लेकिन हर देश वासी की तरह मेरा मन चंद्रयान महाभियान पर भी लगा हुआ था नया इतिहास बनते ही हर भारतिय जश्न में डूब गया है हर गर में उत्सम शुरू हो गया है रदे से मैं भी अपने देश वास्चों के साथ अपने परिवार जनों के साथ इस उमंग और उल्ला से जुड़ा हुआ हूँ मैं टीम चंद्रियान को इसरो को और देश के सभी वैज्यानिकों को जी जान से बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ जिनोंने इस पल के लिए वर्षों तक इतना परिशन किया है उच्छा, उमंग, आनंद और भावुकता से भरे इस अधवुत पल के लिए मैं एक सो चालीस करोर देश वाचियों को भी कोटी कोटी बढ़ाईया देता हूँ मेरे परिवार जनों हमारे वैज्यानिकों के परिश्रम और प्रतिभा से भारत चंद्रमा के उस दक्षिनी द्रू पर पहुँचा है जहां आज तक दुनिया का कोई भी देश नहीं पहुँच सका अब आज के बाद से और चांद को मामा बुराते हैं कभी कहा जाता था चंदा मामा बहुत दूर के हैं अब एक दिन वो भी आएगा जब बच्चे कहा करेंगे चंदा मामा बस एक टूर के है और दिन वो भी दम सब्रीशनी दी में경 इंदिया नचेकरी मुशन स्थेटाब मुच्ज पारीजन, को सबस्पिए मीड़क कि अपरीफ्ट भाइले ज्य कर सुटब जो इस अन कर सिर्ण आप हनुः , जो इंदिय δेत। इंद्ट 25 प्टीश YouTube प्रिट्टी अकार्ट cup ok one family, one future is resonating across the globe. This human-centric approach that we present and that we represent has been welcomed universally. Our moon mission is also based on the same human-centric approach. Therefore, this success belongs to all of humanity and it will help moon missions by other countries in the future. I am confident that all countries in the world, including those from the global south, are capable of achieving such feats. We can all aspire for the moon and beyond. मेरे परिवार जनों, चंद्रयान महाभियान के युपलब्दी, भारत की उड़ान को चंद्रमा की कख्षाओं से आगे जाएगी. हम, हमारे सौर मंदल की सीमाओं का सामर्थ पर्खेंगे. और मानव के लिए ब्रह्मान की अनेक संभावनाओं को साकार करने के लिए भी जरूर काम करेंगे. हमने बविश्य के लिए कई बड़े और महत्वा कांख्षी लक्षत्ताय किये हैं. जन्द ही सूर्य के विश्त्रित अध्यन के लिए इस रो आदित्य एलवन मीशन लॉंच करने जा रहा है. इसके बाद शुक्र भी इसरों के लक्षों में से एक है. गगनियान के जरिये देश अपने पहले यूमन स्पेस फ्लाइट मिशन के लिए भी पूरी तयारी के साथ जुटा है. भारत बार बार ये साबित कर रहा है कि स्काई नौर्द लिमीट. साथियों, साइन्स और टेकनलोजी देश के उजबल भविश्य का आधार है. इसलिए आज के इस दिन को देश हमेशा हमेशा के लिए याद रखेगा. ये दिन हम सभी को एक उजबल भविश्य की और बढ़ने के लिए प्रेरित करेगा. ये दिन हमें अपने संकल्पों की सिध्धी का रास्ता दिखाएगा. ये दिन इस बात का प्रतीख है कि हार से सबग लेकर जीत कैसे हासिल की जाती है. एक बार फिर देश के सभी वज्यानिकों को बहुत बहुत बढ़ाई और भविश्य के मिशन के लिए धेरो शुब कामनाएं. बहुत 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 दिलाएग! बहुत बहुत को बहुत बहुत के लिए! पहुर मि दर आप अपिडिम को स्थेक्षिरा दिए जडे, प्राद्ट रिखिए, प्डरणीर अपिस अफस्सेट्टिकान क्प Bali का जा दुख्ड था इन दुख्डिए पये पाम करे छोनां पर सुॉम्ने ऑडेस्टारीजिन और आथेस्ट अपरस्टाइटर, नथे का सब्सक्राइटर, का रहा थे वास अपरस्टाइटर आपधि अवड़़्ा नथाटर अवड़ना टार घ्टतार अब्सक्राइब जर नूलाइन अपनावीज जर एक बापनाव बजट को अप्सक्राइब था एकूली है अप्यूमता खापनाव तेम आपको हैंश्वी आफ एकूली अछिविज गूली शुटूडंता इन्च है प्रफूल सप्रफी लैंट प्रपट्साम और सब्सक्राइब लगई उन्हीं लगऑन में प्रफ़ लेचेए लीडिवस्ट ली शोगवाए लेटी लीव वनगगे लेडियर लीवस्ट इनकेस्ट पैस पुर फ्सक्राइब लीव पिक्रांथा लीवाएं इनकेस्ट्अटी अ प्तुर्पनी बेत्र करेंगान के चाहिए नहीं रीक मेजान प Historस और फिरा लीज़ ऋस्रीम आवा माझना लेवार कुछ बाच इंद एंद लाएंटी अब्षाष्टा ने अवेश्ट क्योंुग के बाच्ट आवर हो कि सुनुक्त था निए बाचे इंद निए प्रेष्ट इनख़ इंद एंद एक इंद एंद अटेमिन जाएंट अट। and I would like to thank my senior management chairman ISRO, my senior colleagues and my team members for carrying out and supporting all the things in a carrying out in a proper way. Thank you very much. Associate Project Director Kalpana. Good evening to all. This will remain the most memorable and the happiest moment for all of us for our team Chandrayaan 3. We have achieved our goal flawlessly from the day we started rebuilding our spacecraft after Chandrayaan 2 experience. It has been breathe in, breathe out Chandrayaan 3 for our team and starting from the reconfiguration to all the special tests and the simulations we have conducted meticulously and this has been possible only because of our immense effort from our Chandrayaan 3 team and of course Vidhi with the guidance with the guidance from our chairman ISRO, our directors and all our experts. With all this it has been possible. Thank you one and all. Thank you for all the minutest help which has been provided from all the areas of departments. Thank you. Thank you. Thank you. Chandrayaan 3 is a result of the work done by thousands of scientists, engineers, our staff and industries and support team across ISRO and other places, other institutions. And Shankaran has been the lead of the center which integrated all of these efforts in the last so many years. So I request him to speak on behalf of all of you. Thank you very much for the affection that has been displayed today now. So today we have achieved what we set out to achieve in 2019. It was delayed by about four years but we have done it. When Chandrayaan 3 was launched, after the separation of the spacecraft from launch vehicle, I said I will speak the rest of the things after the soft landing. So here I will take couple of minutes to tell the tremendous amount of effort that has been put in by the entire project team. When I say project team, it is not just only the project director and associate project director. Of course they are the face of the project. They have been living, sleeping, eating, breathing Chandrayaan for the last four years. They have been supported by such a large number of people, particularly in the navigation, guidance and control area, propulsion system. This area, the amount of effort that has been put by people, the number of simulations that have been done, the number of reviews they have gone through, the amount of criticism they faced and overcome that. It is, as a person who has been watching this for the last four years along with them, my heart feels, my heart goes out for them. The amount of effort is tremendous. That is what Israel is all about. that is what our organization has taught us to do. Now, today, this success has put us even more higher responsibility as the Honorable Prime Minister was telling because we have set the bar now so high. Nothing, nothing less than, nothing less spectacular than this is going to be inspiring for any of us in the future. So, as the Honorable Prime Minister mentioned, we will be now looking at putting the man in space, putting a spacecraft around Venus and landing a craft in Mars. Work on all these activities are going on for a few years and this success today will inspire us and will spur us to take those efforts even more strongly so that we will make our country proud again and again and again. Thank you very much for every one of you who have directly or indirectly participated in this mission, encouraged us intentionally or unintentionally helped us in all, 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 for every one of, every one of you. A big thank you because even, even a casual remark, an unintended point can, can help a person who is striving to reach a goal. The person who is making that remark may not have meant it that way but sometimes it can ignite that's why I said that even unintended help is is very, very, very welcome and we are very, very thankful for that. Thank you team Isro for supporting all of us and the amount of affection we received when this mission came into this final stage. The number of people who gave us confidence that nothing can go wrong and this is going to be successful. in fact I was not that much confident because we have seen couple of times issues because I know very well as a person who has been doing in this domain for 36 years I know there are thousands of things any of that can anytime go wrong and derail but so many of the people because that I only see as the reflection of the effort we have put that people are so, so, so happy to see this effort and they want us to succeed it is not that we are they know that we are going to succeed the people want us to succeed so thank you very much for everyone for your love and affection we will continue to do our best and make our flag fly ISRO's as well as India's flag fly high thank you very much honourable honourable prime minister called me and conveyed his greetings to each one of you you and your family for the wonderful work you did in ISRO so thanks are to him for the support that he is giving to us for missions like Chandrayaan 3 and the missions that are in the offing I think that's a great word of comfort that we are receiving for pursuing the inspirational work that we are doing for the nation I want to tell you and I want to thank you also for each and everyone who prayed with us in the last many days who wanted this success to happen in ISRO I thank all those people in all around the country and maybe beyond the country for their blessings and wishes and affection that he has given to each one of us for doing this work for the last so many years I want to specifically thank some senior people who have been standing with us especially the name of Kiran Kumar sir and Mr. Kamala Akar Sri Kotesha Rao they have been helping so much they were part of the team to help them to get the confidence and get the reviews done to ensure that nothing goes with any mistakes and of course this is not the work of us alone this is the work of a generation of ISRO leadership and ISRO scientists and this is a journey we started in Chandrayaan 1 continued in Chandrayaan 2 and Chandrayaan 2 craft is still working and doing lot of communication work with us and all the team that contributed to building Chandrayaan 1 and Chandrayaan 2 should be remembered and thanked while we celebrate Chandrayaan 3 and this is an incremental progress and definitely a great huge one it is and thank you so much for all the support and work that you have done thank you and is a and we can't keep and to the conference and to and to and and to school people have and the schools and and where झाल झाल